असलामलेकुम आम तोर पर लोग ये समझते हैं कि वो मैनेजर हैं और लोग उनको as a manager accept करें without doing anything for the team तो this is not possible आप अगर especially ये message उन लोगों के लिए जो first time manager बने हैं या भी manager बनने जा रहे हैं या supervisor बनने हैं या team leader बनने हैं अगर आप team को effectively operate करना चाहते हैं सबसे पहला काम आपको करना पड़ेगा वो है आपने अपनी team को confidence में लेने के लिए आपको first step जो लेना पड़ता है वो होता है कि अगर team से कोई mistakes हो रही है या कोई ऐसे काम वो कह रहे हैं जो कि business को negative impact दे रहे हैं तीम आपके लिए जान देने के लिए भी तयार हो जाएगी और आपको ना सिर्फ वो manager accept करेगी आपको boss भी मानेगी और आपकी दिल से इज़त भी करेगी अब हम यह चाहरे होते हैं कि हम हमारी जो team है उनकी जो negative चीज़े होती है उनको हम लोग highlight करते हैं और जो positive चीज़े होती है वो अपने credit में डालकर top management को present कर रहे होते हैं और at the end of the day फिर जो हमारी team के issues होते हैं वो बहुत जादा बढ़ रहे होते हैं तो वो तो automatically बढ़ेंगे जब आप किसी को उसके negative काम के उपर हैं उसकी गलती के उपर आप हर वक्त उसको इसको कोशते रहेंगे घर वक्त उसको टांते रहेंगे बजाब करें उसको help करें उसको develop करें तो फिर तो एक team में rift develop होगी तो मेरा जो उसमें आप लोगों को मश्वरा होगा इस्पेशली टीम मैनेजमेंट और लीडिर्शिप डिवैलिमेंट के पॉइंट आप विए से वो यह है कि अपनी टीम को आउन करें ना सिरफ उनके पॉजिटिव साइड को आउन करें बलकर उनकी नेगटिविटी को भी ओन करें और उनको डिवैलप करें उनको गाइड करें उनकी छोटी छोटी गलती हैं उनके साथ टाइम स्वेंट करें उनको प्रॉपरली गाइड करने के बाद फिर आप उनसे रिजल्ट एक्सपेक्ट करें और team में demotivation level पैदा होगा और आप एक अच्छे manager या अच्छे leader थाबित नहीं हो सकेंगे बहुत शुक्रिया, Assalamualaikum